हे गाइस, मेरा नाम आनंद है और आप देख रहे हैं codeitup। आज की इस वीडियो में हम अपनी प्रोग्रामिंग को आगे बढ़ाते हुए two dimensional array की प्रोग्रामिंग को आगे बढ़ाते हुए जो नेक्स्ट क्वेश्चन करने वाले हैं ये काफी अच्छा प्रोग्राम है। पहले के प्रोग्राम के मुकाबले ये प्रोग्राम काफी ज्यादा अच्छा है और ये प्रोग्राम ये कहता है कि अगर आपको किसी दिए गए 2D array में लेफ्ट और Right Diagonal Elements को प्रिंट करना हो तो वो आप कैसे प्रिंट करेंगे। तो क्वेश्चन ये आता है कि लेफ्ट और Right Diagonal Elements होते क्या हैं। तो अगर ये आपका मान लीजिए थ्री इंटू थ्री का matrix है तो यहाँ इन, इन सारे बॉक्सेस में जो एलिमेंट होंगे वो कहलाते हैं Left Diagonal Elements और इस बॉक्सेस में जो भी सारे एलिमेंट होंगे वो क्या कहलाएंगे, Right Diagonal Elements. तो ये मेरा जीरो होता है, ये वन होता है और ये क्या होता है, टू होता है। सिमिलरली ये होता है जीरो, ये होता है वन और ये क्या होता है, टू होता है। ठीक है, तो ये है हमारा इंडेक्स जीरो ऑफ जीरो, ये है हमारा जीरो ऑफ वन, ये है जीरो ऑफ टू, ठीक है, ये है वन ऑफ जीरो, ये है वन ऑफ वन और ये है वन ऑफ टू। ठीक है, ये है टू ऑफ जीरो, ये है टू ऑफ वन और ये है टू ऑफ टू। ठीक है, अब आपको समझ में आएगा कि मैं क्यों हमेशा इंडेक्सिंग बताता था, क्योंकि इस प्रोग्राम को जो हम सॉल्व करेंगे वो बिल्कुल इंडेक्स के बेस पे ही करेंगे। अगर आप समझ सकते हैं कि कैसे आप इन सारे एलिमेंट्स को प्रिंट करेंगे तो एक मिनट के लिए वीडियो को होल्ड कीजिए और देखिए क्या आप लॉजिक पता कर पाते हैं लेफ्ट डायगोनल के लिए। सिमिलरली फिर से वीडियो को होल्ड करके आप देखिए क्या आप पता कर पाते हैं Right Diagonal Element के लिए। तो मैं बताने जा रहा हूं कि कैसे आप लेफ्ट डायगोनल प्रिंट करेंगे। तो देखिए लेफ्ट डायगोनल को प्रिंट करने का बड़ा आसान तरीका है। यहाँ पे आई कितनी है, जीरो है, जे भी कितना है, जीरो है। यहाँ पे भी आई कितना है, वन है, जे कितना है, वन है। यहाँ पे, यहाँ पे भी आई कितना है, टू है, और सॉरी ये टू ऑफ टू होगा ना कि टू ऑफ थ्री होगा। ठीक है, ये है टू ऑफ टू। तो यहाँ पे भी आई क्या है, टू है और जे भी क्या है, टू है। मतलब मैं कह सकता हूँ कि मैं एक फॉर लूप लगा दूंगा जो हम बेसिकली लगाते हैं हर एलिमेंट पे जाने के लिए, और वहां पे चेक कर लूंगा कि जहां जहां आई और जे की वैल्यू क्या है, इक्वल है, मैं वहां पे उन वैल्यूज को क्या कर दूंगा, प्रिंट कर दूंगा। तो हमारे सारे के सारे वैल्यूज जहां जहां पे आई जे है, जैसे ये वैल्यूज जो भी होगा, यहाँ पे जो भी वैल्यू होगा, यहाँ पे जो भी वैल्यू होगा वो प्रिंट हो जाएगा। तो वही तो है हमारा क्या, Left Diagonal Elements. अब आते हैं Right Diagonal Elements की। तो आपको पता है कि ये थ्री इंटू थ्री का matrix है, ठीक है, थ्री इंटू थ्री का matrix है। तो मैं क्या करता हूँ, देखिए आई और जे यहाँ पे है, यहाँ पे भी आई और जे है और यहाँ पे भी क्या है, आई ऑफ जे है। तो इसमें अगर मैं कुछ रिलेशन निकालना चाहूँ तो वो ये रिलेशन निकाल सकता हूँ कि आई और जे को जब आप प्लस कर रहे हैं, यानी आई प्लस जे जब कर रहे हैं तो इसकी वैल्यू जो है वो टू आ रही है। मतलब जितने बाई जितने का matrix है, थ्री इंटू थ्री का matrix है ना, तो थ्री से एक कम। अगर ये फोर इंटू फोर का matrix होता तो फोर से एक कम थ्री, ठीक है, मतलब जितने बाई जितने का matrix है उससे एक कम होना चाहिए आई और जे का सम। तो आई प्लस जे जहां जहां टू के इक्वल है, जीरो प्लस टू टू है, वन प्लस वन टू है और टू प्लस जीरो भी क्या है, टू है, वहां वहां मैं क्या करूंगा, उन सारे वैल्यूज को प्रिंट कर दूंगा। तो ये है हमारा लॉजिक, इसको आप बड़े आसानी से इंप्लीमेंट कर सकते हैं प्रोग्राम में। तो ये है हमारा प्रोग्राम, देखिए बिल्कुल वही सेम प्रोग्राम, कोई चेंजेस नहीं है। यहाँ से लेके यहाँ तक का प्रोग्रामिंग जो है वो हम यूज करते हैं किस लिए, अपने इनपुट सेक्शन के लिए, मतलब हमने एलिमेंट्स को रीड कर लिया। यहाँ से लेके यहाँ तक की प्रोग्रामिंग हम किस लिए यूज करते हैं, आउटपुट के लिए, मतलब हमने अपने 2D array को क्या कर दिया, शो कर दिया। अब देखिए मैं एक मैसेज प्रिंट करता हूँ स्क्रीन पे, print the left diagonal elements are.
ये लूप लगाया मैंने, आपको पता है एक एक करके सारे एलिमेंट्स पे जाएगा, ठीक है, एक एक करके सारे एलिमेंट्स पे जाएगा और वहां पे क्या चेक करेगा कि अगर a of i, sorry not a of i of j, बल्कि यहाँ पे चेक करेगा कि अगर ए, यहाँ पे क्या चेक करेगा, यहाँ पे ये ये चेक करेगा कि क्या आई की वैल्यू जो है वो जे के इक्वल है। तो देखिए यहाँ वाले कंसेप्ट में, यहाँ वाले कंसेप्ट में और यहाँ वाले कंसेप्ट में क्या होगा, आई और जे की वैल्यू जो है वो इक्वल होगी। तो उस समय percent d a of i of j की वैल्यू प्रिंट करके हर बार एक टैब डिस्टेंस छोड़ा करो। तो मान लीजिए यहाँ पे एलिमेंट्स अगर हम देखें दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और वन मान लीजिए, ठीक है। तो इस कंडीशन को, इस कंडीशन को, इस कंडीशन को ये फुलफिल करता है क्योंकि इस कंडीशन पे तीनों आई और जे क्या है, इक्वल है। तो टू सिक्स और वन प्रिंट हो जाएगा। उसके पहले एक मैसेज लिखा हुआ है क्या, Left Diagonal Elements are, ये वाला मैसेज लिखा हुआ आएगा, ठीक है। जब ये लूप खत्म हो जाएगा तब तक हमारा लेफ्ट डायगोनल प्रिंट हो गया। तो यानी ये लूप हमारा किस लिए हो गया, जो लेफ्ट डायगोनल को क्या कर रहा है, प्रिंट कर रहा है, ठीक है। अब आते हैं राइट डायगोनल के बारे में। तो राइट डायगोनल के लिए हमने फिर से एक मैसेज दिखा दिया कि भाई राइट डायगोनल एलिमेंट्स हैं। फिर से ये लूप लगाया जो हमें एक एक करके फिर से शुरू से लेकर लास्ट हर एलिमेंट पर लेके जाएगा। और हम यहाँ चेक करते हैं कि अगर i of i plus j equal to equal to क्या होना चाहिए, टू होना चाहिए, ना कि थ्री, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, टू होगा। क्यों? क्योंकि एक कम होना चाहिए, जितने बाई जितने का मैट्रिक्स है उससे क्या होना चाहिए, एक कम होना चाहिए। तो मैं चेक करता हूँ कि क्या आई प्लस जे की वैल्यू जो है वो क्या टू है। तो ऑब्वियसली इस कंडीशन के लिए, इसके लिए और इसके लिए होगी, तो इनको क्या करते चला जाएगा, प्रिंट करते चला जाएगा और लास्ट में रिटर्न जीरो से हमारा प्रोग्राम क्या हो जाएगा, टर्मिनेट हो जाएगा। तो यहां से यहां तक का जो हमारा वर्क है, फंक्शनैलिटी है, वो क्या करता है, राइट डायगोनल एलिमेंट्स को प्रिंट करता है। अब देखिए कभी-कभी क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के पूछता है। वो क्वेश्चन क्या पूछता है, पूछता है सिर्फ पूछ देता है कि write a program to print the diagonal elements of the array, ठीक है, ऑफ द 2D array. तो बेसिकली जब सिर्फ डायगोनल बोलता है तो आप प्रायोरिटी देंगे लेफ्ट डायगोनल को, ठीक है। लेकिन अगर आप डेड श्योर होना चाहते हैं कि जो आप बना रहे हो बिल्कुल ही सही है, तो लेफ्ट डायगोनल को ही प्रिंट कर दीजिए बिल्कुल इसी तरह, और राइट डायगोनल को ही क्या कर दीजिए, प्रिंट कर दीजिए। ये आपकी मर्जी पर डिपेंड करता है। तो ये तो था थ्योरेटिकल डिस्क्रिप्शन। अगर हम इसे प्रैक्टिकली करना चाहते हैं तो मैंने ऑलरेडी इसका प्रोग्राम टाइप कर रखा है। ये रहा हमारा कोड ब्लॉक्स, हमने ओपन किया। देखिए लाइन बाय लाइन अगर आप प्रोग्राम को मैच करेंगे तो ये मैंने इनपुट लिया, फिर मैंने यहाँ क्या कर दिया, उससे डिस्प्ले कर दिया, पहले प्रिंट किया लेफ्ट डायगोनल एलिमेंट्स को और फिर क्या प्रिंट कर दिया, राइट डायगोनल एलिमेंट्स को। देखिए ये है मेरा लेफ्ट डायगोनल और ये क्या मैंने नीचे प्रिंट कर दिया, राइट डायगोनल एलिमेंट्स को प्रिंट कर दिया। रन करते हैं, चलिए रन करने के लिए मैंने रन बटन पे क्लिक किया। अब क्या करते हैं, वैल्यूज मांगता है तो one two three four five six seven eight और नाइन मैंने डाला। देखिए सबसे पहले तो उसने हमारी लिस्ट को डिस्प्ले कर दिया, उसके बाद मैसेज देता है लेफ्ट डायगोनल एलिमेंट्स आर, कौन कौन से, वन फाइव और नाइन, तो वन फाइव और नाइन। और फिर कहता है राइट डायगोनल एलिमेंट्स आर, तो कौन कौन से हैं, थ्री फाइव और सेवन, तो थ्री फाइव और सेवन। मतलब हमारा प्रोग्राम जो है सक्सेसफुली काम कर रहा है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। Thanks for watching thanks.